नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का राइस स्मार्ट की इस प्लेटफॉर्म rice smart Hindi पे। मैं हूं Akhilesh Awasthi. उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी आपके सामने हूं, बहुत अच्छा हूं। Very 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 good morning royal Nishad ji, very good morning, स्वागत है आप सभी का हमारी इस क्लास में। और दोस्तों, रक्षाबंधन के इस पावन पर्व की आप सभी को हार्दिक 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 शुभकामनाएं। आप में से ये बताइए कितने लोगों ने रक्षाबंधन आज मनाए, आज मना रहे हैं, और कितने लोगों ने रक्षाबंधन कल ही मना लिया? क्योंकि इधर नॉर्थ इंडिया में मैं देख रहा हूँ ज़्यादातर लोग आज ही रक्षाबंधन मना रहे हैं। लेकिन क्योंकि कैलेंडर में हमारे पास क्या थी, कल की छुट्टी पहले से डिक्लेयर्ड थी, तो that's why कल हॉलीडे था, आप सभी लोगों को पता है। That's why मेरी क्लास नहीं हो पाई थी और आज उसी तरीके से क्लास कंटिन्यू करेंगे। तो आज क्या है, आज है 31 अगस्त और 31 अगस्त में क्या है खास डिस्कशन करेंगे दोस्तों आपके साथ। तो फटाफट सेशन को कर दीजिए शेयर, जहां पर भी आप जुड़े हुए हैं, जितने भी ग्रुप्स के साथ आप जुड़े हुए हैं, सेशन को शेयर कर दीजिए, क्योंकि पहला काम आपका यही है सेशन को शेयर करना। और मैं खुद सेशन को शेयर कर रहा हूं फटाफट। पहले सेशन को शेयर करिए जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी, क्योंकि पहला काम यही है दोस्तों, क्योंकि इसी से सारी चीज़ें होंगी। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी सेशन को शेयर कर दीजिए फटाफट। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपने सेशन को शेयर कर दिया होगा। ठीक है, जस्ट एक मिनट, चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का सेशन फटाफट। तो दोस्तों आज का मोटिवेशनल कोट, मोटिवेशनल कोट क्या है? मुसीबत की इतनी औकात नहीं कि मेरी मेहनत की आंधी को रोक सके। मुसीबतें कितनी भी आए दोस्तों, आपकी आंधी को नहीं रोक सकते, बशर्ते आप क्या है मेहनत करते रहें। जिस तरीके से आप मेहनत करते रहेंगे कभी भी आपको पीछे मुड़कर के देखना नहीं पड़ेगा। अपने हार्ड वर्क पर हमेशा भरोसा रखा करिए। हार्ड वर्क कभी भी क्या है वो बेकार नहीं होता है, वो ज़रूर आगे आपको पे करेगा, किसी ना किसी रूप में पे आपको ज़रूर करेगा। तो बस इस मोटिवेशनल कोट को याद रखिए। Rinki Nigam ji very good morning, स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। बात करते हैं अपॉइंटमेंट और रेजिग्नेशन से स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन, यानी कि कौन कहां पर नियुक्त हुआ है और किसने कहां पर इस्तीफा दे दिया है। आज भी क्लास है रिंकी जी, आज भी का मतलब है आज क्लास है, क्योंकि रक्षाबंधन की छुट्टी कल थी तो कल क्लास नहीं हुई थी, बट आज क्लास है। ठीक है, तो पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, who has been appointed as the brand ambassador for Indian Oil's Indane Extra Tej LPG brand. LPG आप सभी लोग जानते हो, जो घर पे आप इस्तेमाल करते हो, ठीक है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस के नाम से हम इसे जानते हैं, ठीक है। और अगेन शहरों में अगर बात करें, बड़े शहरों में, मेट्रो सिटीज़ में, तो ये पीएनजी के माध्यम से आपको दी जाती है, पाइप्ड नेचुरल गैस, ठीक है। और दूसरा दोस्तों एलपीजी जो सिलेंडर्स में होती है, जिससे आप खाना पकाने वगैरह का कार्य करते हैं। सर 10 सितंबर से तो मेरा एग्ज़ाम है, अच्छा बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा तेज एलपीजी ब्रांड के एम्बेसडर कौन बन गए हैं, जल्दी से बताइए। अच्छा बीएसएफ का एग्जाम है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, उसके लिए बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से तैयारी करिए और उसको क्लियर करिए, ठीक है। कहीं पर भी कोई डाउट हो तो ग्रुप है, ग्रुप में पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो अगेन इंडियन ऑयल के इंडेन एक्स्ट्रा तेज एलपीजी ब्रांड के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों ये हैं शेफ संजीव कपूर, आप इन सब इनको जानते होंगे। कई शेफ वाले जो कार्यक्रम होते हैं ना, प्रोग्राम्स होते हैं, उसमें ही आपको देखने को मिल जाते हैं। संजीव कपूर, ध्यान रखिएगा इनके बारे में। तो इनको बना दिया गया है किसका? एलपीजी का, इंडियन, इंडियन का, यानी कि इंडियन ऑयल का ब्रांड है जिसका नाम है एक्स्ट्रा तेज। इस ब्रांड को प्रमोट कौन करेगा? संजीव कपूर प्रमोट करेंगे, क्योंकि किचन से रिलेटेड हैं तो ऑब्वियसली इसको प्रमोट करेंगे। एम्बेसडर का काम आपको मैं बता चुका हूं, जिस भी ब्रांड के एम्बेसडर या जिस कैंपेन के एम्बेसडर बनाया जाता है उनका काम होता है उसको प्रमोट करना। हमेशा एम्बेसडर्स प्रोडक्ट को, ठीक है, या कैंपेन को या इवेंट को प्रमोट करने के लिए ही बनाए जाते हैं। चलो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो दोस्तों इंडियन ऑयल के बारे में ये कब कंपनी बनी थी? 1959 में इस कंपनी का स्टैब्लिशमेंट हुआ था। और ये क्या है? सीपीएसई है, याद रखिएगा। सीपीएसई का मतलब है सरकारी कंपनी है, central public sector enterprises. Headquarter कहां पर है इसका? नई दिल्ली में है। और इसके चेयरमैन, इनके बारे में भी मैंने आपको बताया है, ये री इलेक्ट फिर से हो गए, यानी कि री अपॉइंट। यहां इलेक्ट का मतलब नहीं है, चुना नहीं जाता है, अपॉइंट किया जाता है। तो री अपॉइंट हो गए हैं फिर से कौन? श्रीकांत माधव वैद्य। ये भी मैंने अपनी Current Affairs में अपॉइंट में आपको कराया था, तो ये दोनों बातें याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। Who will become the first women field director of Kaziranga National Park? Kaziranga National Park जो कि कहां पर है दोस्तों? आसाम में है, आसाम में है। और किसके लिए फेमस है? तो बेसिकली काजीरंगा जो है वो वन हॉर्न राइनो के लिए, ठीक है, यानी कि एक सींग वाला जो गैंडा होता है ना, उसके लिए ये पार्क जो है सबसे ज्यादा फेमस है काजीरंगा। अब दोस्तों अगेन एक बात मैं आपको बताता हूं, बेसिकली यहां पर आपसे पूछा जा रहा है वीमेन फील्ड डायरेक्टर, पहली महिला फील्ड डायरेक्टर कौन बनी है, यानी कि इस फॉरेस्ट की इंचार्ज। तो अगेन अखिल भारतीय सेवाओं की जब हम बात करते हैं तो तीन सेवाएं होती हैं। एक होता है आईएएस, ठीक है, आईपीएस और आईएफएस, ठीक है। आईएएस तो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हो गया। आईएफएस की बात करें तो ये क्या हो गया? इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, यानी कि भारतीय वन सेवा। और तीसरा होता है इंडियन पुलिस सर्विस, भारतीय पुलिस सेवाएं। फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर्स जो होते हैं उन्हीं की ड्यूटीज यहां पर लगती हैं और वही यहां पर पहुंचते हैं। तो ये व्यक्ति जो, जो महिला यहां पर अपॉइंट हुई हैं, ये आईएफएस ऑफिसर हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर हैं और पहली बार कोई महिला किसी नेशनल पार्क की इंचार्ज के तौर पर नियुक्त की गई है। इनका नाम क्या है दोस्तों? इनका नाम है डॉक्टर सोनाली घोष। क्या नाम है इनका? डॉक्टर सोनाली घोष इनका नाम है, ये आप देख सकते हैं। और ये काजीरंगा में अपॉइंट हुई हैं, यानी कि काजीरंगा नेशनल पार्क का कार्यभार कौन देखेगा? अब कोई महिला देखेगी, ठीक है। तो महिला फील्ड डायरेक्टर काजीरंगा में ये पहली नियुक्ति है किसी महिला की। The Indian Forest Service Officer Doctor Sonali Ghosh will take charge of Kaziranga National Park from first of September, यानी कि कल से यह कार्यभार संभाल लेंगी। She will be the first women field director of Kaziranga National Park. अभी तक जितने लोग भी अपॉइंट हुए थे इस डेजिग्नेशन पर, वो सभी मेन अपॉइंट हुए थे। ये पहली वीमेन है जो अपॉइंट हुई है, ध्यान रखिएगा इस बात को। She will take place of Jatinder Sharma who will retire on August 31। आज इनकी रिटायरमेंट की सेरेमनी मनाई जा रही होगी। और ये कौन है? जतिंदर शर्मा। तो ये किसकी जगह लेंगी? जतिंदर शर्मा की जगह लेंगी डॉक्टर सोनाली घोष। यानी कि किसको रिप्लेस किया गया है? जतिंदर शर्मा को। कौन बना है? सोनाली घोष। क्या बनी है? पहली महिला फील्ड डायरेक्टर, यानी कि फील्ड निदेशक के तौर पर काजीरंगा नेशनल पार्क के इंचार्ज के तौर पर ये कल से ज्वाइन करेंगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, who has been re-elected as the president of Zimbabwe for a second and final 5 year term? Zimbabwe के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा है कि कोई भी राष्ट्रपति दो बार से ज्यादा नहीं बन सकता। रशिया के संविधान में भी कुछ ऐसा ही था, लेकिन रशिया में आप जानते हो व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ही बदल दिया। अमेरिका के संविधान में भी ऐसा ही है कि कोई व्यक्ति लगातार लगातार दो बार ही राष्ट्रपति रह सकता है, दो बार के बाद फिर वो राष्ट्रपति नहीं रह सकता, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा। अमेरिका के संविधान में भी, कई संविधान में, अपने देश के संविधान की अगर मैं बात करूं, हालांकि ऐसा रिपीटिशन सिर्फ एक व्यक्ति के साथ हुआ है, वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उन्हीं का रिपीटिशन होकर के दोबारा वो राष्ट्रपति बने थे, अदरवाइज सब एक एक बार राष्ट्रपति बने हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को। लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कोई राष्ट्रपति सिर्फ दो बार बनेगा या एक बार बनेगा, यहां अनलिमिटेड। मान लीजिए अगर किसी को राष्ट्रपति बना रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि दो बार के बाद वो नहीं बन सकता, एलिजिबल वो हर बार के लिए है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है।
Chandra Prasad ji very good morning, स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन दोस्तों क्या है? इसका सही ऑप्शन है इमर्शन मंगावा, इमर्शन मंगागवा। और याद रखिएगा इनको चुनाव में फिर से चुना गया है। ठीक है, ऐसा नहीं है यहां पर कोई अपॉइंटमेंट वाली डेजिग्नेशन नहीं है, नियुक्ति नहीं करी गई है, चुना गया है, वोट मिले हैं इनको, ये जीते हैं। ठीक है, तो that's why ये क्या बन गए हैं जिम्बाब्वे के, जिम्बाब्वे के, अ, राष्ट्रपति। जस्ट अ मिनट, कंप्यूटर जी ये रिमोट काम नहीं कर रहा है, जस्ट अ मिनट, कुछ रिमोट काम नहीं कर रहा है, एक मिनट देखता हूं। कंप्यूटर जी, मनोज जी देखिए कुछ सेल वेल इसके चले गए क्या, इसके सेल चेंज हो गए क्या? जस्ट अ मिनट, ये छोटी मोटी दिक्कतें आती रहती हैं, इसके लिए परेशान मत होना। ठीक है, वो जो प्रेजेंटर है ना जिससे स्लाइड चेंज करते हैं, ऐसा लगता है उसके सेल खत्म हो गए, तो that's why. ठीक है, हो गया हो गया हो गया, बहुत आगे आ गए, चलिए अभी पीछे चलते हैं। यस, हम कहाँ थे, बहुत आगे आ गए। यस, हाँ यहाँ थे दोस्तों। ठीक है, तो जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति याद रखिएगा कौन बन गए, इमर्शन मंगावा। फटाफट यहां पर देख लेते हैं। तो इमर्शन मंगावा री इलेक्टेड, यानी कि दोबारा चुना गया as the president of the Zimbabwe for a second and final five year term, दूसरा और आखिरी कार्यकाल के लिए इनको चुना गया है। मंगावाज जैनू पीएफ, ठीक है, अरे आज ये क्या हो रहा है, आज कुछ ना कुछ दिक्कतें क्यों आ रही हैं? <laughs> आज लग रहा है कि ऊपर वाला, हाँ ये कुछ हैंग कर रहा है। चलिए खैर कोई बात नहीं, क्लियर हो गई ना बात सभी को। Niharika Jyoti ji very good morning, स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। तो जिम्बाब्वे के बारे में बात करें तो कैपिटल है दोस्तों हरारे और इसकी करेंसी है यूएस डॉलर। अपनी करेंसी तो इन्होंने बर्बाद कर ली थी। जिम्बाब्वे में इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि मैं क्या बताऊं, एक एक लाख रुपए की एक कप चाय मिल रही थी यहाँ पर। तो that's why इनकी करेंसी तो बर्बाद हो गई पूरी तरीके से। ठीक है, अब यूएस डॉलर यहाँ पर चलता है। निहारिका जी मैं बहुत अच्छा हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं। नेशनल न्यूज़ पर आते हैं और ये रहा अगला प्रश्न। लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर, आपको पता है लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर अभी हाल ही में किसको बनाया गया था? अर्जुन राम मेघवाल को बनाया गया था। निहारिका जी हैप्पी रक्षाबंधन आपको भी। ठीक है, तो, अ, law and justice minister Arjun Ram Meghwal has launched, क्या लॉन्च किया है? Which integrates tele law and Nyay Bandhu app to ensure access to justice.
अगेन जस्टिस मिनिस्टर जो हैं, न्याय मंत्री हैं, नाम इनका है अर्जुन राम मेघवाल। इन्होंने इनमें से क्या सुविधा लॉन्च करी है, जो सुविधा टेली लॉ और न्याय बंधु ऐप दोनों को इंटीग्रेट करेगी। दोनों को इंटीग्रेट करने का मतलब दोनों क्या है, एसेस टू जस्टिस, यानी कि न्याय के लिए जो कुछ भी आपको जानना है वो यहां पर प्रदान किया जाएगा। टेली कंसल्टेशन सरकार का, जैसे टेली मेडिसिन सर्विस होती है ना, टेली मेडिसिन के अंतर्गत मान लीजिए आपकी तबीयत खराब है, आप सरकार के द्वारा बताए गए नंबर पर कॉल करेंगे और आप वहां नंबर ऑफ डॉक्टर्स अपॉइंट किए गए हैं जिनसे आप क्या कर सकते हैं, राय ले सकते हैं, सजेशन ले सकते हैं, ठीक है, और प्रिस्क्रिप्शंस पूछ सकते हैं, ठीक है। वैसे ही अगर जस्टिस, ठीक है, याद रखिएगा कि हर किसी को न्याय मिलना चाहिए, ये सरकार की जिम्मेदारी है। तो अगर किसी को भी कोई भी कानूनी सहायता चाहिए तो कानूनी सहायता यहाँ पर टेली लॉ के माध्यम से यानी टेलीफोनिक माध्यम से यहाँ पर ले सकता है। इसके लिए सरकार ने ये पूरा सिस्टम बनाया हुआ है। न्याय बंधु ऐप भी बनाई हुई है। न्याय बंधु ऐप पर रजिस्ट्रेशन करके भी आप क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो इसका सही ऑप्शन है टेली लॉ 2.0। ये टेली लॉ का दूसरा फेज है, that's why इसका नाम दिया गया है टेली लॉ 2.0। किसने लॉन्च किया है? हमारे देश के कानून मंत्री, नाम है अर्जुन राम मेघवाल। तो कानून और न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने टेली लॉ 2.0 लॉन्च किया है, जो न्याय तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए टेली लॉ और न्याय बंधु ऐप को एकीकृत करता है। तो ये दोनों एक साथ एकीकृत होते हैं, यानी कि ऐप के माध्यम से भी आप टेली टेली लॉ की सुविधा ले सकते हैं, ठीक है। आगे दोस्तों, इससे आम नागरिक एक एकल पंजीकरण और टेली लॉ के एकल प्रवेश द्वार के माध्यम से कानूनी सलाह, ठीक है, लीगल एडवाइस, कानूनी सहायता, लीगल हेल्प और कानूनी प्रतिनिधित्व तक पहुंच प्राप्त कर सकेंगे, लीगल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, लीगल एडवाइस की बात कर लीजिए, ठीक है, लीगल हेल्प की बात कर लीजिए, देन लीगल रिप्रेजेंटेशन की बात कर लीजिएगा। ये सुविधाएं इस ऐप और इस टेली लॉ के इंटीग्रेशन के माध्यम से आप तक पहुंचाई जाएंगी। क्लियर है मेरी बात या नहीं? आप देखते हो, अगर मान लीजिए आपको अदालत में केस लड़ने के लिए हमेशा एक वकील चाहिए होता है, लेकिन कई बार कुछ लोग इतने गरीब होते हैं जो वकील अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ऐसे लोगों को भी सही न्याय मिल सके इसके लिए सरकार एक सुविधा देती है, वो है फ्री लीगल एड, जिसको कहां पर, ठीक है, आपको हिमांशु सर ने पॉलिटी में बताया होगा, ये सभी चीजें डीपीएसपी में रखी जाती हैं। Directive principles of the state policy, राज्य के नीति निदेशक तत्व, उसके अंतर्गत ये सुविधा दी गई है कि राज्य यानी कि जो सरकार है वो आपको अपनी तरफ से एक वकील प्रोवाइड कराएगी। जो सरकारी वकील होते हैं ना, वो फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि उनको सरकार पेमेंट दे रही है, वो सरकार के खर्चे पर उस व्यक्ति का केस लड़ने का कार्य करते हैं, क्योंकि न्याय हर किसी को मिलना चाहिए। अगला दोस्तों, अगला प्रश्न है, the president of India Draupadi Murmu has released a postage stamp in memory of.
अभी हाल ही में देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किसकी स्मृति में, किसकी याद में एक डाक टिकट जारी किया है? डाक टिकट जारी किया है तो किसकी याद में? Rahul ji very good morning, स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। जल्दी से जल्दी। हम्म, और सेशन को आज आप लोगों ने शेयर नहीं किया है, या मुझे लगता है कि आज लोग छुट्टी मना रहे हैं रक्षाबंधन की, क्योंकि रियल में देखा जाए तो रक्षाबंधन आज ही है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन में कल की छुट्टी थी तो that's why कल क्लास नहीं हुई थी। फटाफट बताइए यहां पर क्या लगता है आपको, जल्दी से जल्दी, क्विक। इसका जो सही ऑप्शन है दोस्तों वो है डी, दादी, दादी प्रकाशमणि। ठीक है, दादी प्रकाशमणि ये कौन है? ब्रह्म कुमारीज का अगर आपने नाम सुना हो, किसका नाम सुना हो? ब्रह्म कुमारीज का अगर आप नाम सुना हो तो ये ब्रह्म कुमारीज की पूर्व प्रमुख हैं। इनका नाम है दादी प्रकाशमणि। क्या नाम है इनका? दादी प्रकाशमणि। ब्रह्म कुमारीज स्पिरिचुअल सेंटर्स हैं, ठीक है, ये भी क्या करते हैं? स्पिरिचुअल यानी कि भगवान से जोड़ने का, ठीक है, जो कार्य है वो इनके द्वारा भी किया जाता है। ब्रह्म कुमारीज के नाम से जानी जाती हैं, ठीक है, तो ये ब्रह्म कुमारीज हैं, नाम याद रखिएगा, दादी प्रकाशमणि। इनकी स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया गया, ये आप देख सकते हो, ये पांच रुपए का डाक टिकट है जो इनके नाम पर जारी किया गया है, ध्यान रखिएगा। This stamp was released under the my stamp initiative. ये भारत के डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का एक इनिशिएटिव है। इनिशिएटिव का नाम क्या है दोस्तों? माई स्टैम्प इनिशिएटिव। क्या नाम है? My stamp initiative. इसी इनिशिएटिव के अंतर्गत जो भी देश की प्रमुख हस्तियां हैं जो इस समय हमारे बीच में नहीं हैं, उनकी स्मृति में, उनकी याद में डाक टिकट जारी किया जाता है। और जब कभी, आजकल तो वैसे डाक टिकट का इस्तेमाल आप लोग नहीं करते हो, लेकिन एक समय था, हालांकि अभी इस्तेमाल होता है, बट हम लोगों के चलन में वो ज़्यादा नहीं रहा, क्योंकि हमारी अगर आज की डेट में, मैं अगर अपनी बात करूं तो डाकखाने तक पहुंच कब होती है? स्पीड पोस्ट वगैरह करने के लिए। लेकिन स्पीड पोस्ट पर आजकल वो क्या लगता है, जो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन होता है ना, ठीक है, वो कोड वहां पर, जो बार कोड होता है वो लगा दिया जाता है, स्टैंप वहां पर नहीं लगते हैं। पहले क्या होता था, जितनी फीस लगती थी उतने रुपए के आपको डाक टिकट खरीदने होते थे। अभी ऐसा नहीं कि इनका इस्तेमाल नहीं होता है, इस्तेमाल होता है, मैंने बताया। तो जो फीस होती उतने के डाक टिकट आपको चिपकाने पड़ते थे, खरीदना पड़ता था पोस्ट ऑफिस से। तो ये सिस्टम है, याद रखिएगा, ठीक है। Ministry of Communication, initiative of the Department of Post, Ministry of Communication, on the occasion of the sixteenth death anniversary of Dadi Prakashmani. Dadi Prakashmani की ये सोलहवीं डेथ एनिवर्सरी है, यानी कि सोलहवीं पुण्यतिथि है, जिसके उपलक्ष्य में क्या किया गया है, ये डाक टिकट जारी किया गया है। दादी प्रकाशमणि ने आध्यात्म के माध्यम से भारतीय मूल्यों और संस्कृति को देश विदेश में फैलाया। ठीक है, भारतीय मूल्यों को और संस्कृति को देश विदेश में क्या किया गया, फैलाया गया है।
उनके नेतृत्व में ब्रह्मकुमारी दुनिया में महिलाओं के नेतृत्व वाला सबसे बड़ा आध्यात्मिक संगठन बन गया। महिलाओं के नेतृत्व वाला सबसे बड़ा आध्यात्मिक संगठन यानी कि स्पिरिचुअल सेंटर बन गया है। ठीक है, महिलाओं के लिए आध्यात्मिक केंद्र। चलिए अगला बताइए दोस्तों, ये तो डाक टिकट के बारे में बात हो गई, लेकिन एन टी रामाराव, ठीक है, राष्ट्रपति मुर्मू जी ने एक काम और किया है, ठीक है, एक स्पेशल कॉइन लॉन्च किया है। कितने रुपए का, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं, एक कॉइन लॉन्च किया गया है, कितने रुपए का कॉइन लॉन्च किया गया है, किसके ऊपर ये कॉइन है? तो again to commemorate the birth centenary of the legendary Telugu actor and former chief minister of undivided Andhra Pradesh. अब तो आंध्र प्रदेश आपको पता है ना, डिवाइडेड है आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश अब डिवाइडेड है, तो ये बात याद रखिएगा, Andhra Pradesh at that time divided नहीं था। तो इनका नाम है एन टी रामा राव। एन टी रामा राव के ऊपर कितने रुपए का कॉइन लॉन्च किया गया है, जो क्या थे, ये एक्टर भी रहे हैं, अभिनेता भी रहे हैं और अनडिवाइडेड आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। तो इनकी स्मृति में इनके 100 साल, यानी कि डेथ एनिवर्सरी, जो डेथ है ना, ठीक है, उसके सॉरी जब पैदा हुए थे तब से 100 साल पूरे हो गए इनके, तो बर्थ सेंटेनरी है, शताब्दी वर्ष है इनके जीवन का, तो दैट्स वाई याद रखिएगा कितने रुपए का कॉइन लॉन्च किया गया है वो बताइए। अब थोड़ा सा कॉमन क्लू आप यहां पर ले सकते हो, वो कॉमन क्लू क्या है दोस्तों, 100 एंड 100। बर्थ सेंटेनरी का मतलब है शताब्दी वर्ष, तो 100 रुपए का सिक्का लॉन्च किया गया है। कितने रुपए का? 100 रुपए का। बीस द राइट ऑप्शन. 100 रुपीज का कॉइन जो है वो लॉन्च किया गया है। ध्यान रखिएगा इस बात को बहुत अच्छे से। अब समझिएगा एक बात और, कॉइन दो प्रकार के होते हैं, ये मैं आपको बता देता हूं। और सबसे पहले जब हम कॉइन की बात करते हैं तो ये कॉइन टू टाइप्स के होते हैं। कितने प्रकार के? Two types. एक कॉइन को कहते हैं दोस्तों कॉमर्शियल कॉइन, क्या बोलते हैं? कॉमर्शियल कॉइन। और दूसरे जो कॉइन होते हैं उनको बोलते हैं कॉमेमोरेटिव कॉइन। कॉमेमोरेटिव कॉइन, देखिए कॉमेमोरेटिव का मतलब हो गया स्मारकीय। ये बाजार में चलते नहीं हैं, ये बाजार में चलते नहीं हैं, ये सिर्फ किसी की स्मृति में लॉन्च किए जाते हैं। और अगेन कॉमर्शियल कॉइन वो होते हैं जो चलते हैं। जैसे कॉमर्शियल कॉइन इस समय कितने रुपए तक का है? 20 रुपए तक का। 20 रुपए का भी सिक्का आपने देखा होगा जो बाजार में चल रहे हैं। लेकिन कॉमेमोरेटिव कॉइन किसी भी डिनोमिनेशन का हो सकता है। बस एक बात याद रखिएगा, किससे ज्यादा नहीं होगा, किससे ज्यादा नहीं होगा, तो ये बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि सिक्का चाहे कॉमर्शियल हो चाहे कॉमेमोरेटिव हो, थाउजेंड रुपीस के डिनोमिनेशन से ज्यादा का नहीं हो सकता। और ये बात कहां लिखी है, ये आपके ssc cgl के एग्जाम में पूछा गया था, तो ये बात कहां पर लिखी है वो भी मैं आपको बता देता हूं। इंडियन कॉइनेज एक्ट, इंडियन कॉइनेज एक्ट 2011, हिंदी में कहते हैं इसे भारतीय सिक्का अधिनियम, भारतीय सिक्का अधिनियम, भारतीय सिक्का अधिनियम 2011, याद रखिएगा। तो इसमें मेंशन किया हुआ है कि सिक्का अधिकतम एक हजार रुपए का हो सकता है। पवन जी स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में, वेरी गुड मॉर्निंग, ठीक है, वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए क्लियर हो गई बात। तो सौ रुपए का क्वाइन द्रौपदी मुर्मू जो कि देश की राष्ट्रपति हैं, ठीक है, इनके द्वारा रिलीज किया गया है हंड्रेड डिनोमिनेशन का, ठीक है, बर्थ सेंटेनरी यानी कि शताब्दी वर्ष है, ठीक है, legendary Telugu actor and former chief minister of undivided Andhra Pradesh N T Rama Rao. बस इतना याद रखिएगा, दैट्स इट, ठीक है, इतने से काम चल जाएगा। Then in which class a chapter on the National War Memorial included in NCERT curriculum from this year? इसी वर्ष से किस क्लास की पुस्तिका में एक चैप्टर इंक्लूड किया जाएगा, जो चैप्टर किसके ऊपर होगा? नेशनल वॉर मेमोरियल, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक। अगर इसके बारे में आप लोग जानते हैं तो मैं एक बात बताना चाहूंगा, इंडिया गेट दिल्ली में आप सभी ने देखा होगा, हो सकता आप आए हो तो आपने देखा हो, या तो आपने टीवी पर जरूर देखा होगा। दिल्ली अगर आप सर्च करोगे और इमेज में जाओगे तो सबसे पहले क्या दिखाई देगा आपको? इंडिया गेट दिखाई देगा। इंडिया गेट के पास में ही, इंडिया गेट का जो परिसर है ना, उसी में नेशनल वॉर मेमोरियल की स्थापना की गई थी। नेशनल वॉर मेमोरियल यानी कि राष्ट्रीय युद्ध स्मारक। और यहीं पर क्या है, एक लौ यहां भी जलती थी, ठीक है, जिसको ज्योति बोलते थे, और एक ज्योति आपको पता है इंडिया गेट पर भी जलती थी। तो दोनों जगह ज्योति जलती थी, ठीक है। और इंडिया गेट वाली का क्या नाम था? अमर जवान ज्योति। तो आपको पता है इंडिया गेट पर जो अमर जवान ज्योति जलती थी, इसको किसके साथ मर्ज कर दिया गया था? इसको मर्ज कर दिया गया था नेशनल वॉर मेमोरियल ज्योति के बाद। तो जो इंडिया गेट पर ज्योति जलती रहती थी वो अब कहां जलती है? वो अब नेशनल वॉर मेमोरियल में जलती है। और जिस जगह ज्योति जलती थी इंडिया गेट पर, वहीं पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा की स्थापना कर दी गई है। दोस्तों ये चीज आप जानते होंगे बहुत अच्छे से, ठीक है। तो अगेन अब वही नेशनल वार मेमोरियल, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक, यानी कि बच्चों को देशभक्ति के बारे में बताने के लिए इस चैप्टर को इंक्लूड किया गया है। और ये इंग्लिश की क्लास सेवेंथ की क्ला, क्लास सेवेंथ की नोटबुक में ऐड किया जाएगा, क्लास सेवेंथ की नोटबुक में ऐड किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। The NCERT, National Council of Education Research and Training, has taken a significant step toward fostering patriot पैट्रियटिज्म यानी कि देशभक्ति के बारे में बात हो रही है, and inculcating core values in school children by introducing a new chapter in the class 7 English text book. NCERT की सातवीं क्लास की जो इंग्लिश की टेक्स्ट बुक होगी उसमें इस चैप्टर को ऐड किया जाएगा, ठीक है। और याद रखिएगा, ठीक है, द चैप्टर टाइटल्ड, चैप्टर का टाइटल यानी कि चैप्टर का शीर्षक क्या है? शीर्षक है a homage to our brave soldiers. A homage to our brave soldiers find its place as the final chapter in the ebook version of the class 7 English textbook named Honeycomb. Class 7 की जो इंग्लिश की टेक्स्ट बुक है जिसका नाम है हनी कॉम्ब, हनी कॉम्ब का जो लास्ट चैप्टर होगा वहां पर इसको जगह दी जाएगी। फाइनल चैप्टर यही है, नेशनल वॉर मेमोरियल, इसको ऐड किया जाएगा, यानी कि नई जो एनसीईआरटी की अब बुक आएगी उसमें ये चैप्टर आपको दिखाई देगा। क्लियर है बात? सर आज आपकी छुट्टी नहीं, मेरी छुट्टी कल थी, कल क्लास नहीं हुई थी ना, आप सभी लोगों को पता है ना, तो कल यहां पर छुट्टी थी। चलिए इंटरनेशनल न्यूज के बारे में बात कर लेते हैं और समझिएगा। Which of the following country will prohibit children from wearing abaya in the state run school? निम्नलिखित में से कौन सा देश सरकारी स्कूलों में बच्चों को अबाया पहनने से रोकेगा? अबाया ये नाम शायद आपको यूनिक लग रहा हो, लेकिन अगेन जब न्यूज आपको बताऊंगा तो चीजें आपको पता चल जाएंगी कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं। देखिए स्कूल जो है ना, यानी कि वो शिक्षा का मंदिर कहा जाता है, वहां पर कोई भेदभाव ना हो, इसी के लिए वहां पर कोई किसी कास्ट या कम्युनिटी का एक, आ, जो साइन है वो ना दिखाई दे, उसी को ध्यान में रखते हुए अबाया का मतलब ये, जो मुस्लिम्स होते हैं ना, वो जो पूरा ब्लैक कलर का एक गाउन पहनते हैं ना, पूरी ड्रेस, उसको अबाया के नाम से जानते हैं। तो इसमें क्या किया गया है, फ्रांस के द्वारा इस पर रोक लगा दी है कि स्कूलों में आप जो स्टेट रन स्कूल यानी कि जो सरकार के द्वारा स्कूल चलाए जा रहे हैं, यानी कि सरकारी स्कूल, तो इन सरकारी स्कूलों में अबाया पहन करके नहीं जा सकोगे। ये जो आप देख रहे हो ना, ठीक है, यही अबाया है। तो ये नया सत्र यहां पर कब से शुरू हो रहा है? फ्रांस में शिक्षा का नया सत्र 4 सितंबर से शुरू हो रहा है, यानी अपकमिंग फोर्थ ऑफ सितंबर, आज 31 अगस्त है और 4 सितंबर आने वाली है। मिथुन यादव जी स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में, वेरी गुड मॉर्निंग। स्कूल बच्चों को डाइस भक्ति बढ़ाता बढ़ाना देना, अच्छा मैं समझ नहीं पा रहा हूं राहुल जी जो आपने लिखा है, स्कूल बच्चों को डाइस भक्ति बेबाबा देना, अच्छा समझ नहीं पा रहा हूं क्या लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, लेकिन समझिएगा यहां पर मैंने क्या बताया कि स्कूल में बिल्कुल डिफरेंशिएशन ना करने के लिए स्कूल का एक करिकुलम है, स्कूल की एक यूनिफॉर्म है, वो सबके लिए नाम ही है यूनिफॉर्म, वो सबके लिए यूनिवर्सल है कि आप कोई किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, किसी भी कास्ट से हो, आपको क्या करना है, आपको वही धारण कर करके आना है। ठीक है, तो वही काम फ्रांस ने किया है कि अबाया अब सरकारी स्कूलों में नहीं पहन सकेंगे। 4 सितंबर को नया स्कूल वर्ष शुरू होते ही नया नियम लागू कर दिया जाएगा। अबाया मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला एक ढीला ढाला पूरी लंबाई का वस्त्र है, यही जो मैंने आपको बताया, ठीक है, ब्लैक कलर का। फ्रांस में सरकारी स्कूलों और सरकारी भवनों में धार्मिक चिन्ह सख्त वर्जित है। फ्रांस इसको धार्मिक चिन्ह मानता है। फ्रांस इसको क्या मानता है? धार्मिक चिन्ह मानता है, और धार्मिक चिन्ह स्कूलों में जो है वो वर्जित है। सर सुनिए प्लीज सर, रोहित यादव नेम की आईडी को अनब्लॉक कर दीजिए। कंप्यूटर जी अगर ऐसा कोई है, कंप्यूटर जी को मैं बोल देता हूं, कंप्यूटर जी अगर ऐसा कोई होगा तो ऑब्वियसली अनब्लॉक कर देंगे, ठीक है। चलिए, since 2004 wearing a hands, hands scarf at state run school has been prohibited. वर्ष 2004 से ही फ्रांस में जो हैंड स्कार्फ होता है, यानी कि सॉरी जो हेड स्कार्फ होता है, यानी कि वो सर के ऊपर जो पूरा पूरा बांधते हैं ना मुस्लिम लेडीज, तो वो हेड स्कार्फ पहनने पर 2004 से ही रोक यहां पर फ्रांस में लगा दी गई है, बात याद रखिएगा। तो हेड स्कार्फ पर तो पहले से ही रोक थी, लेकिन अबाया जो पहनते थे उस पर भी अब इस साल से, और ये अपकमिंग जो एजुकेशन सेशन है वहां पर शैक्षणिक सत्र है उस पर से बैन लगा दिया गया है। तो फ्रांस नाम याद रखिएगा, अबाया याद रखिएगा, दैट्स इट। अब आते हैं स्पोर्ट्स न्यूज पर। Indian women's blind cricket team has won the gold medal after defeating which country in the IBSA World Games 2023? IBSA World Game 2023 में भारत की जो वीमेंस की, महिलाओं की जो ब्लाइंड क्रिकेट टीम है, यानी कि दिव्यांग क्रिकेट टीम है, इसने गोल्ड मेडल जीता है किस देश को हरा करके, ये आपसे पूछा जा रहा है, जल्दी से बताइए। ठीक है, नहीं सर बदमाशी करने का बंद किया गया था। अच्छा ओके, हाँ बिल्कुल, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं राहुल जी, ठीक है, कोई बात नहीं है। फटाफट बताइए, फटाफट, क्या लगता है आपको किसको हरा करके भारत की महिलाओं की जो अगेन दिव्यांग महिलाओं की जो क्रिकेट टीम है उसने गोल्ड मेडल जीत लिया है? इसका सही ऑप्शन है दोस्तों Australia. Australia is the right option, ठीक है, समझिएगा। तो भारतीय महिला ब्लाइंड क्रिकेट टीम ने फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को 9 विकेट से हराकर इतिहास रच दिया और इब्सा वर्ल्ड गेम 2023 में स्वर्ण पदक जीत लिया, यानी कि चैंपियन बन गई। ठीक है, तो भारतीय महिलाओं की क्रिकेट टीम है, ब्लाइंड क्रिकेट टीम है, ये बात याद रखिएगा, इसने इब्सा वर्ल्ड गेम्स में गोल्ड मेडल यानी कि चैंपियनशिप को जीता है। The Indian men's blind cricket team earned a silver medal, यानी कि ये गोल्ड नहीं जीत पाए, गोल्ड के बाद सेकंड नंबर पर रहे तो क्या जीत पाए हैं? सिल्वर। महिलाओं ने गोल्ड जीता है। देखिए महिलाएं कहाँ हैं, पुरुषों से आगे पहुंच गई, ठीक है। तो इसलिए पुरुष जो है मेहनत करता रहे, नहीं तो महिलाएं हर जगह पर आगे पहुंच रही हैं। रीजन, वो जिस काम को कर रही हैं पूरे डेडिकेशन के साथ कर रही हैं, फुल कंसंट्रेशन के साथ कर रही हैं, ठीक है। तो silver medal at the IBSA World Games 2023, uh, after losing to Pakistan in the men's T20 cricket final held, held at, held at, uh, Edgbaston, Birmingham. ठीक है, बर्मिंघम कहां पर है? यूके में है। तो बर्मिंघम यूके में ये मैच चल रहा है इप्सा वर्ल्ड गेम्स। तो इन्होंने, पाकिस्तान ने इनको हरा दिया है, पाकिस्तान ने गोल्ड जीत लिया है मेंस में और इन्होंने सिल्वर जीता है। लेकिन उल्टा वहां पर वीमेंस में बात करें तो भारत ने गोल्ड जीता है ऑस्ट्रेलिया को हरा करके, यानी ऑस्ट्रेलिया ने क्या जीता है? सिल्वर जीता है, ठीक है। The inclusion of cricket in the IBSA World Games began and both the Indian men's and women's blind cricket teams reached the finals, ensuring medals for India. IBSA World Games में क्या किया गया था? महिलाओं का और पुरुषों का ये जो ब्लाइंड क्रिकेट गेम है इसको इंक्लूड किया गया था, ठीक है, इसी साल से, और दोनों ही टीमें फाइनल में पहुंची हैं, ये सबसे बड़ी बात है। The team became the first ever cricket winners at the IBSA World Game. First ever यानी कि ये पहली बार जोड़ा गया है, पहली बार खेला गया है, तो पहली बार ही, ठीक है, दोनों लोग भारत मतलब गोल्ड और सिल्वर ये पहली बार ही जीता है। तो ये टीमें पहली टीमें बन गई हैं फर्स्ट एवर क्रिकेट विनर्स, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों, Recently in August 2023, FIFA lifted the ban on which country's football federation? दोस्तों इंटरनेशनल जितनी भी गवर्निंग बॉडीज हैं हर खेल की अलग-अलग है। कई बार आपको इस चीज को मैं बता चुका हूं, बड़े प्यार से चीजों को समझा चुका हूं। जैसे बात क्रिकेट की आती है तो क्रिकेट को कौन गवर्न करता है? आईसीसी। क्योंकि क्रिकेट आप ज्यादा देखते हो इसलिए मैं सबसे पहले क्रिकेट की ही बात करता हूं। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, अब बीसीसीआई को अगर वो सस्पेंड कर दे, मान लीजिए आईसी, आईसीसी के कोई नियमों को बीसीसीआई ना माने और आईसीसी बीसीसीआई को क्या कर दे, बैन कर दे, तो याद रखिएगा कोई भी इंटरनेशनल मैच इंडिया नहीं खेल पाएगा। यानी कि इंटरनेशनल बॉडी के रिकॉग्निशन की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे अभी हाल ही में आपको पता है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने, यानी कि यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने, जो कि रेसलिंग की गवर्निंग बॉडी है, उसने भारत के रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय कुश्ती संघ डब्ल्यूएफआई को भंग कर दिया। अब सोचिए इसमें जो भी रेसलर्स हैं भारत में, जो भारत में कुश्ती के खिलाड़ी, उनका कितना बड़ा नुकसान हुआ कि वो भारतीय झंडे के तले कोई भी कुश्ती का मैच नहीं लड़ पाएंगे तब तक जब तक वो वापस से फिर से बहाल नहीं होता है। अगर कोई भी रेसलर पार्टिसिपेट करना चाहता है तो जानते हैं किसमें कर पाएगा पार्टिसिपेट? इंडिविजुअल, यानी कि इंडिया के फ्लैग के माध्यम से नहीं, वो इंडिविजुअल पार्टिसिपेट करेगा। तो पार्टिसिपेट तो कर सकता है, लेकिन एक इंडिविजुअल और एक देश की तरफ से खेलते हो, दोनों में बहुत अंतर होता है। सेम ऐसे ही फीफा आप जानते हो पूरे वर्ल्ड की फुटबॉल की गवर्निंग बॉडी है, फुटबॉल की गवर्निंग बॉडी है। अलग-अलग रीजन के जो फुटबॉल, जो फुटबॉल की गवर्निंग बॉडीज हैं उनको रिकॉग्निशन दे रखी है। तो श्रीलंका का, श्रीलंका इसका सही ऑप्शन है दोस्तों श्रीलंका। श्रीलंका की गवर्निंग बॉडी जो है उस पर बैन लगा रखा था, अब इस पर से बैन हटा लिया गया है। ऋतिक गुड मॉर्निंग, हौसला जी गुड मॉर्निंग, ठीक है, हाँ हैप्पी रक्षाबंधन आपको भी, ठीक है। श्रीलंका याद रखिएगा। तो फीफा ने श्रीलंका पर से बैन हटा लिया है, यानी कि अब श्रीलंका फीफा के द्वारा जो भी गेम्स आयोजित किए जाएंगे इनमें पार्टिसिपेट कर सकेगी। क्लियर हो गई बात ना? बस इतना याद रखिएगा कि श्रीलंका पर से फीफा ने बैन हटा दिया है, अब श्रीलंका फीफा में पार्टिसिपेट करते हुए दिखाई देगी। आगे आते हैं दोस्तों डिफेंस न्यूज पर, रक्षा संबंधी जो भी न्यूज है। A contingent of IAF, Indian Air Force की एक टुकड़ी, भारतीय, भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी is participating in the Bright Star 23 exercise. भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी ने ब्राइट स्टार 23 एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। इस एक्सरसाइज यानी कि इस अभ्यास सत्र में पार्टिसिपेट किया है। Where it has been held, समझिएगा बहुत अच्छे से, ये एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है। मल्टीलेटरल यानी कि दो से ज्यादा देश यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और कई बार आपको मैं डिफेंस एक्सरसाइजेस के बारे में बता चुका हूं कि ये डिफेंस एक्सरसाइजेस क्यों होती हैं, एक दूसरे देश की टैक्टिक्स को जानने के लिए। और आप जानते हो मिलिट्री में या डिफेंस में एक्सरसाइज की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस है, यानी कि अभ्यास करते रहिए। युद्ध तो ऐसे होते नहीं है, वो तो कभी दसियों बीसियों तीसियों साल में एक बार होते हैं, बट तैयार आपको हमेशा रहना पड़ता है। समझ के मेरी बात या नहीं? जैसे आपके लिए भी एग्जाम कभी भी हो, बट प्रैक्टिस करते रहना है, अभ्यास करते रहना है, तैयार होता रहना है। आपका अभ्यास क्या हो सकता है सोचिए। आप जिसको आप मानते हो कि इसको मुझसे ज्यादा आता है, मुझसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, उसके साथ बैठ करके अभ्यास करोगे तो आपका भी नॉलेज लेवल इंप्रूव होगा या नहीं? ये आपका अभ्यास है। और कुछ लोग आपके साथ बैठ के नॉलेज करेंगे जो ये मानते हैं कि आपका नॉलेज लेवल उनसे अच्छा है। तो किसी के साथ आप बैठ रहे हो, कोई आपके साथ बैठ रहा है और मिलकर के करते तो प्रैक्टिस ही हो। प्रैक्टिस यानी कि प्रश्न लगा रहे होते हो ना, ये आपका अभ्यास सत्र है। ऐसे ही ये वायुसेनाओं का अभ्यास सत्र होता है, ठीक है। तो भारतीय सेना की टुकड़ी ने पार्टिसिपेट किया है कहां पर? ये भारत में नहीं, ये कायरो इजिप्ट एयरबेस, कायरो वेस्ट एयरबेस इजिप्ट, यानी कि कायरो इजिप्ट की कैपिटल है, मिस्र की राजधानी है कायरो, ठीक है। यहीं पर यह एक्सरसाइज आयोजित की गई है जिसमें भारतीय सेना की टुकड़ी ने पार्टिसिपेट किया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहां पर कब से कब तक, तो 27 अगस्त से ये एक्सरसाइज शुरू होगी और कब तक चलेगी, 16 सितंबर तक ये एक्सरसाइज चलेगी। 27 अगस्त से शुरू हो चुकी है, 16 सितंबर तक ये एक्सरसाइज चलेगी। भारतीय वायुसेना पहली बार इस अभ्यास में हिस्सा ले रही है। इस अभ्यास में भारतीय वायुसेना इसके पहले हिस्सा नहीं लेती थी, ये पहला है, क्योंकि इजिप्ट के साथ जो संबंध है वो भारत के इस साल बहुत अच्छे तरीके से बढ़े हैं। कैसे? 2023 की रिपब्लिक डे परेड में इसी देश के राष्ट्रपति भारत आए थे, अब्दुल फत्ताह अल सीसी, बताया था मैंने ना। देन आगे समझिएगा, अगेन इजिप्ट कौन पहुंचे? देश के राष्ट्रपति, सॉरी हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी पहुंचे। तो वहां का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे ऑर्डर ऑफ नाइल के नाम से जानते हैं, किस नाम से? ऑर्डर ऑफ नाइल के नाम से। तो ऑर्डर ऑफ नाइल पुरस्कार यह सम्मान किसको मिला है? ये मोदी जी को मिला है। तो इसलिए भारत और इजिप्ट के बीच में संबंध अच्छे हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो दैट्स वाई ये यहां पर एक्सरसाइज आयोजित हुई है जिसमें भारत ने पार्टिसिपेट किया है। First time America, Saudi Arabia, Greece and Qatar contingent are also participating in this exercise. तो देख सकते हैं इस एक्सरसाइज में और किन-किन देशों की सेनाओं की टुकड़ी ने पार्टिसिपेट किया है, तो अमेरिका, सऊदी अरब, ग्रीस है, कतर हो गया, ठीक है, इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फेस्टिवल डेज और इवेंट की बात कर लेते हैं। वल्लमकली, ठीक है, वल्लमकली और boat race is a significant event held in which of the following state. किस राज्य में नौका रेस होती है? दोस्तों ये जो वर्ष है, मतलब ये जो पूरा हफ्ता होता है, एक हफ्ता होता है, 10 दिन मान लीजिए। अर्चना, अच्छा, अर्दोई मिथुन, अर्चना यादव जी स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में, समझिएगा, ठीक है। नाव रेस या बोट रेस आपने देखी होगी, ये अट्रैक्शन होता है और पूरे विश्व से टूरिस्ट देखने आते हैं बोट रेस। एक बहुत लंबी बोट होती है, ठीक है, और ये किस फेस्टिवल का पार्ट होता है ये बताइए। वो एक फेस्टिवल मनाया जाता है, उस फेस्टिवल का ये पार्ट होती है बोट रेस, उसी में आयोजित की जाती है। जैसे आपको कई बार बता चुका हूं, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू भी एक फेस्टिवल का हिस्सा है, ठीक है। जल्लीकट्टू कब होता है? नागालैंड में जब स्थापना दिवस होता है तो हॉर्नबिल, हॉर्नबिल फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। वैसे ही याद रखिएगा, केरला में ओणम मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? ओणम मनाया जाता है और 10 दिन का यह फेस्टिवल होता है, 10 डेज।
टेन डेज। और जो इसका लास्ट डे होता है वो सबसे पवित्र दिवस माना जाता है, जिसे थिरुओनम के नाम से जानते हैं। किस नाम से? थिरुओनम के नाम से। तो yes, Kerala is the right option, A is the right option. और इसी में ये, ये जो बोट रेस है, ये जो दस दिन होते हैं ना, ये केरला के टूरिज्म के सबसे अच्छे दिन माने जाते हैं। यानी किसी को अगर केरला घूमना हो ना तो इन्हीं दस दिनों के बीच में जाए, बहुत सारे अट्रैक्शंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, the enchanting festivities festivities of Onam 2023 a significant cultural celebration. Onam क्या है? केरला का कल्चरल सेलिब्रेशन है, यानी कि सांस्कृतिक उत्सव है। In the state of Kerala have graced the calendar from August 20 to August 31 this year. यानी कि आज जो ये जो फेस्टिवल है समाप्ति हो जाएगी इसकी। Stretching over a span of 10 days, दस दिन तक चलने वाला ये महोत्सव है। द थिरुओनम, ठीक है, थिरुओनम और Thiruvonam celebrations carry an air of excitement and exuberance as they commemorate the return of the revered King Mahabali. ठीक है, किंग महाबली है राजा महाबली, राजा महाबली के वापस आने पर, ठीक है, ये दिवस मनाया जाता रहा है, ठीक है, उनकी याद में। ऑल्सो नोन एज मैवेली, इसको मैं इसको जब राजा किंग महाबली आते हैं तो इसको किस नाम से? मैवेली के नाम से जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। तो वमकली या नाव दौड़ एक महत्वपूर्ण ओणम कार्यक्रम है। समझ गए मेरी बात या नहीं? जैसे जल्लीकट्टू के बारे में बात कर रहा था ना, जैसे आप अपने वहां मकर संक्रांति मनाते हो ना, जिसे हिंदी में खिचड़ी का त्योहार कहते हैं, ऐसे ही पोंगल मनाया जाता है तमिलनाडु में। मकर संक्रांति अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नाम से मनाई जाती है। तो तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है, उसी पोंगल में ही जल्लीकट्टू को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये कुछ कई फेस्टिवल्स हैं जो लिंक्ड थे, मैंने आपको बता दिए। नागालैंड का हॉर्नबिल याद रखिएगा, वो कब मनाया जाता है? ठीक है, वो एक दिसंबर से दस दिसंबर के बीच में। एक दिसंबर नागालैंड का स्थापना दिवस होता है, that's why वो स्थापना पे मनाया जाता है। लेकिन ये कुछ ऐसे हैं, ठीक है, जो फेस्टिवल्स, आ, इनका कोई क्रॉप फेस्टिवल्स है उसमें मनाए जाते हैं, जैसे ओणम भी है, ठीक है, क्रॉप फेस्टिवल या मानसून फेस्टिवल के नाम से हम इसे जानते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये पूरा सीक्वेंस ऑफ डेज हैं, दस दिनों के अलग-अलग नाम होते हैं, देख सकते हो। अथम है, चितिरा है, चोड़ी है, ठीक है, विशखम है, अनिजम है, ठीक है, थिरिकेता है, मूलम है, ठीक है, पूरदम है, उत्तरडोम है, एंड फाइनली आता है थिरुओनम। जो लास्ट डे होता है वही मैंने आपको बताया, वो थिरुओनम होता है टेंथ डे। अगला बताइए दोस्तों, इंटरनेशनल व्हेल शार्क डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल व्हेल शार्क डे, अंतर्राष्ट्रीय व्हेल शार्क दिवस। व्हेल तो जानते हो ना, सबसे बड़ी फिश होती है, तो व्हेल में एक शार्क मछली होती है, तो शार्क दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो व्हेल शार्क डे ये कब मनाया जाता है? ये प्रत्येक वर्ष तीस अगस्त को मनाया जाता है, थर्टीएथ ऑफ अगस्त, यानी कि कल मनाया गया था, कल मनाया गया था, ध्यान रखिएगा।
International Whale Shark Day is celebrated every year on August 30 to raise awareness about the plight of whale sharks, the largest fish in the world. Bharat की ही नहीं पूरे विश्व की सबसे बड़ी जो फिश है व्हेल शार्क के नाम से हम इसे जानते हैं, तो ये दिवस 30 अगस्त को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। The International Whale Shark Day was first commemorated in 2008 at the International Whale Shark Conference in Isla Holbox. Isla Holbox में वर्ष 2008 में इसको शुरू किया गया था, तो 2008 से अब तक प्रत्येक वर्ष 30 अगस्त को इंटरनेशनल व्हेल शार्क डे के नाम से हम मनाते हैं। अगला बता दीजिए दोस्तों, नेशनल स्पोर्ट्स डे, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय खेल दिवस, स्पोर्ट्स डे, और ये किसकी याद में मनाया जाता है? आप सभी लोग जानते हो, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद। इनके बाद कोई ऐसा हॉकी का जादूगर तो पैदा नहीं हुआ है, इन्हें हॉकी के जादूगर कहा जाता था। कई बार इनकी हॉकी स्टिक को चेक किया गया कि ये हॉकी स्टिक में कुछ चिपकाते तो नहीं ऐसा जिससे वो जो बॉल है इनकी हॉकी के साथ चिपक जाती है। एक बार अगर इनकी हॉकी में बॉल आ जाती थी ना तो फिर गोल होके ही मानेंगे, ठीक है। तो कई बार लोगों को शक हुआ, इनकी हॉकी चेक करी गई कि हॉकी में कोई ऐसा पदार्थ तो नहीं है, ठीक है, जो बॉल को चिपका लेता हो, क्योंकि बॉल इनकी हॉकी से छूटती नहीं थी, इसलिए इनको मैजिशियन ऑफ हॉकी यानी कि हॉकी का जादूगर माना जाता रहा है। तो 29 अगस्त को इन्हीं की याद में राष्ट्रीय खेल दिवस यानी कि अपने देश का, ये वर्ल्ड डे नहीं है, ये विश्व दिवस नहीं है, ये नेशनल स्पोर्ट्स डे है, मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, ठीक है। This annual, uh, observance held on August 29 in India is a tribute to the enduring legacy of Major Dhyan Chand, जो मैंने आपको बताया। The theme for the National Sports Day 2023, theme बहुत इंपॉर्टेंट होती है, थीम यानी कि विषय। विषय क्या है? Sports are enabler to an inclusive and fit society, यानी कि इसका मतलब क्या है दोस्तों, खेल एक समावेशी और फिट समाज को सक्षम बनाता है। खेल से समझिएगा, विषय का मीनिंग मैं आपको बता देता हूं। विषय ये बताता है कि खेल से लोग एक साथ आते हैं। आप देखते हो किसी खेल में कोई कम्युनिटी का कोई मतलब होता है कि ये खेल ब्राह्मणों का है, ये खेल ठाकुर का है, ऐसा कहीं कोई ये सिस्टम होता है? बायसनेस देखते नहीं। एक तो खेल सबको जोड़ने का कार्य करता है, सबसे बड़ी बात। आप किसी भी कम्युनिटी से हो, किसी भी रिलीजन को रिलेट करते हो, आप क्रिकेट टीम में ही देख लो, क्रिकेट टीम में आपको सारी कम्युनिटीज मिल जाएंगी, सारी रिलीजन मिल जाएंगे, हिंदू भी मिल जाएगा, सिख भी मिल जाएगा, मुस्लिम्स भी मिल जाएंगे, सब मिल जाएंगे। तो खेल तो एक तो लोगों को समीप लाता है, इंक्लूड करता है, और दूसरा फिट बनाने का कार्य करता है। कोई भी अगर आप खेल खेलते हो, एथलीट अगर आप हैं, तो याद रखिएगा हर खेल में एक एक्सरसाइज तो आपको करनी है। क्रिकेट ही खेल रहे हो तो आप दौड़ोगे ना, ठीक है, फुटबॉल खेल रहे हो आप, पूरी फील्ड के चक्कर लगाते रहोगे ना तो फिट भी बनाने का कार्य करता है। तो ये इस बार की थीम का मीनिंग है। यही था आज के सेशन में। उम्मीद करता हूं आपको सेशन पसंद आया होगा। सॉरी सर, मैं पूरा क्लास नहीं कर सकती, कोई बात नहीं निहारिका जी, कोई बात नहीं, बस क्लास कंप्लीट भी हो गई है। ठीक है, 29 अगस्त का रिवीजन कर लेते हैं, यानी कि इसके पहले कल छोड़ करके जो हमारी क्लास हुई थी उसको फटाक से देख लेते हैं। तो ministry of Jal Shakti release the sixth census report on minor irrigation. ठीक है, क्या किया गया था? अब इस पर कौन सा राज्य है जिसने सबसे ज्यादा मोस्ट माइनर इरिगेशन स्कीम चलाई हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों उत्तर प्रदेश। अगला दोस्तों, कौन सा राज्य पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में राष्ट्रीय औसत से 11% अधिक स्कोर करके शीर्ष राज्य के रूप में उभरा हुआ है? शीर्ष राज्य के रूप में कौन है यहां पर? पंजाब है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी महिला खिलाड़ी इन्फोसिस के डिजिटल इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी है? यह है ईगा स्वातिएक, जो इस बार की फ्रेंच ओपन में, ठीक है, वीमेन सिंगल्स जीती हैं इन्होंने। टेक दिग्गज इन्फोसिस ने अब मेंस के लिए कौन है यहां पर? मेंस के लिए एम्बेसडर बने हैं राफेल नाडाल। आप ऐसे याद रखिएगा, राफेल नाडाल और ईगा स्वातिएक, ठीक है, ये दोनों के दोनों इन्फोसिस के इन्फोसिस के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। बहुत अच्छी बात है। अगला, हाल ही में अगस्त 2023 में सरकार द्वारा उबले चावल पर कितना निर्यात शुल्क लगाया गया? सरकार इसके एक्सपोर्ट को रोकना चाहती है, 20% एक्सपोर्ट ड्यूटी इस पर लगा दी गई है। वैक्सीन निर्माता इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड किस वर्ष तक व्यावसायिक रूप से अपना डेंगू बुखार का टीका लॉन्च करेगी? 2026 तक डेंगू बुखार का टीका इसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा। नीरज चोपड़ा विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय चैंपियन बने। चैंपियनशिप आयोजित की गई थी कहां पर? बुडापेस्ट हंगरी में, बुडापेस्ट हंगरी में। शतरंज विश्व कप फाइनल, ठीक है, अगेन जीता मैग्नस कार्लसन ने है, लेकिन डिफीट किसको किया था? आर प्रग, आर प्रज्ञानंद। आर प्रज्ञानंद भी यहां पर दूसरे नंबर पर रहे दोस्तों, लेकिन वर्ल्ड चैंपियनशिप के फाइनल में खेलना ये अपने आप में सबसे बड़ी उपलब्धि थी। स्पेन के कार्लोस अल्कराज को हराकर सिंसिनाटी ओपन 2023 का खिताब किसने जीता है? ये लॉन टेनिस से संबंधित है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और अभी विंबलडन में कार्लोस अल्कराज ने वर्ल्ड के नंबर वन चैंपियन नोवाक जोकोविक को हरा दिया था, और यहां पर नोवाक जोकोविक ने ही अपना फिर से, ठीक है, परचम लहरा दिया है और जीत लिया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 के बीच भारत में आयोजित होने वाले आगामी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किस कंपनी के साथ गठजोड़ किया है? तो यहां पर सही ऑप्शन क्या है दोस्तों? मास्टरकार्ड। मास्टरकार्ड। किस आईआईटी को हरित ऊर्जा और स्थिरता अनुसंधान केंद्र स्थापित करने के लिए पूर्व छात्र से 18.6 मिलियन डॉलर का दान डोनेशन मिला है? यह है दोस्तों आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी बॉम्बे को मिला है। अगला दोस्तों, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने हाल ही में प्रतिष्ठित सुरक्षा टीमों में शामिल होने से पहले कर्मियों की मनोवैज्ञानिक जांच के लिए स्वदेशी रूप से विकसित कॉप्सिस सॉफ्टवेयर पर स्विच किया है। कॉप्सिस का पूर्ण रूप है computerised computerised psychological screening test, ठीक है।
साइकोलॉजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट ध्यान रखिएगा। अगला, किस राज्य सरकार ने 2 अक्टूबर 2023 से राज्य में 1000 मिलीमीटर क्षमता से कम प्लास्टिक की पानी की बोतलों के उपयोग और उत्पादन पर प्रतिबंध लगाने की अधिसूचना जारी करी है? यह दोस्तों आसाम। ठीक है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की अतिरिक्त पाठ्यपुस्तकें पेश की हैं जिनमें उन विषयों को शामिल किया गया जिन्हें हाल ही में एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तकों से हटा दिया गया था? ये है दोस्तों केरला, केरला। तो ये तो थे सारे के सारे रिवीजन। अब आज का ये है स्टैटिक जीके का प्रैक्टिस क्विज, इसका आंसर सभी लोग दीजिएगा। ठीक है, which of the following is the national sports of Bangladesh, ये पूछा गया आपसे। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ है? देन अंकारा किसकी राजधानी है इनमें से? अगला है दोस्तों, ठीक है, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? और देन बगलिहार बांध किस नदी पर स्थित है? इनके जवाब आप दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और इनके जवाब सही क्या हैं वो मैं कल के अपने सेशन के कमेंट में आपको बता दूंगा। और 29 अगस्त को जो प्रश्न पूछे थे, ठीक है, निहारिका जी ने आंसर भी दिया था और बाकी लोग आंसर नहीं करते हो, बहुत गलत बात है, कई बार आपसे कह चुका हूं आंसर कर दिया करो। तो उसका सही आंसर क्या है वो अभी आपको कमेंट बॉक्स में मैं आंसर कर दूंगा आफ्टर क्लास। ठीक है, सीए पीडीएफ के लिए ध्यान रखिएगा। ठीक है, राइस स्मार्ट टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए सभी लोग, राइस स्मार्ट ईडू इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, और व्हाट्सएप पे जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर सीए पीडीएफ लिख करके भेज दीजिएगा, हम आपके साथ व्हाट्सएप पे जुड़ जाएंगे। तो आज के सेशन में इतना ही है, आपसे कल फिर होगी मुलाकात हमारी सुबह 8 बजे। आज अच्छे से त्यौहार मनाइए, happy Rakshabandhan to all of you. आप सभी लोगों का जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thanks a lot.